अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जिसे प्रत्येक सरकार अपने देश की अर्थव्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए प्रतिवर्ष बजट बनाती है, वैसे ही परमपिता परमात्मा भी ईश्वरीय कार्य को सही रीति प्रमाण चलाने के लिए व हमारी अवस्था को ऊंचा उठाने के लिए हमें ईश्वरीय बजट बनाने की यथार्थ विधि सिखाते हैं। ईश्वरीय बजट बनाते समय हमें किन बातों को विशेष रूप से ध्यान में रखना है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब आज हम बात करेंगे 15 जनवरी 1986 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है सस्ता सौदा और बचत का बजट। परमात्मा हम बच्चों को सौदागर का टाइटल देते हुए कहते हैं कि सौदा कितना बड़ा और करने वाले सौदागर दुनिया के अंतर में कितने साधारण भोले भाले हैं। भगवान से सौदा करने वाली कौन आत्माएं भाग्यवान बनी, यह देख मुस्कुरा रहे हैं। इतना बड़ा सौदा एक जन्म का जो 21 जन्म सदा मालामाल हो जाते हैं। देना क्या और लेना क्या है। अनगिनत पद्मों की कमाई व पद्मों का सौदा कितना सहज करते हो। बस अब इस ईश्वरीय सौदे को और इस सौदागर रूप को थोड़ा सा स्पष्टता से बताएं।
परमात्मा अपने भोले गरीब बच्चों को जब सन्मुख देखते हैं, क्योंकि परमात्मा के ज्ञान को समझने वाली आत्माएं बहुत साधारण रूप में दिखाई देती हैं और वो बहुत बड़ा सौदा भगवान के साथ कर रही हैं। एक जन्म का सौदा 21 जन्म तक माला माल बना देता है।
जी।
तो परमात्मा जब अपने बच्चों को सभा में देखते हैं, कितने साधारण हैं, भोले हैं, गरीब हैं, अनपढ़ हैं, तो उन बच्चों को देख करके कहते हैं कितने भाग्यवान आत्माएं हैं जिन्होंने भगवान को पहचाना और पहचान करके उनके ऊपर न्यौछावर हुए, अपना तन मन धन उनकी सेवा में लगाया। तो इस समय संगम पर एक जन्म में हम थोड़ा भी उनके प्रति कुछ करते हैं तो उसका रिटर्न इक्कीस जन्मों के लिए प्राप्त होता है।
जी।
एक बहुत बड़ा सौदा है कि परमात्मा जब नई सृष्टि की रचना का कार्य करने के लिए आते हैं, उस समय जो बच्चे उनके कार्य में थोड़ा भी सहयोग देते हैं तो कहते हैं एक का कई गुना, पदम गुना होकर के उनको रिटर्न मिल जाता है।
जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं कितना बड़ा सौदा इस एक जन्म में आप बच्चे करते हो और उसकी इक्कीस जन्म तक प्रारब्ध प्राप्त करते हो।
जी। परमात्मा इसी से संबंधित कहते हैं कि सौदा करने में समय भी वास्तव में एक सेकंड का लगता है, और कितना सस्ता सौदा किया, एक सेकंड में और एक बोल में सौदा कर लिया। दिल से माना Mera baba, इस एक बोल से इतना बड़ा अनगिनत खजाने का सौदा कर लेते हो। सस्ता सौदा है ना, न मेहनत है, न महंगा है, न समय देना पड़ता है। बस अब सौदे की इस विशेषता को थोड़ा स्पष्ट करें।
बहुत सुंदर विधि है सौदा करने की।
जी।
परमात्मा में निश्चय हुआ कि वो भगवान जो सबका पिता है, सबका मालिक है, वो हमारा बाबा है। जिस दिन, जिस समय, जिस घड़ी निश्चय हो गया, वो सेकंड की घड़ी होती है जो हम उसको पहचान करके और बहुत दिल से कहते हैं Mera baba. बाबा कहना माना वर्षे का अधिकार ले लेना।
जी।
जैसे बच्चा कोई किसी के पास आता है, जन्म लेता है, तो माँ बाप की जितनी प्रॉपर्टी होती है उस प्रॉपर्टी का वो मालिक बन जाता है। तो हम बच्चे किसको कह रहे हैं Mera baba? जो सबका दाता है, सारे विश्व को भरपूर करने वाला है, सर्व खजानों का जो मालिक है, उस मालिक को पहचान करके कहते हैं Mera baba, और हम उसके वर्षे के अधिकारी बन जाते हैं। तो परमात्मा कह रहे हैं कितना सस्ता सौदा है, कितना सहज रीति से और कितने थोड़े समय में निश्चय होते ही हो जाता है।
जी।
तो इस सौदे को जो पहचान करके कर लेते हैं वो एक जन्म नहीं लेकिन 21 जन्मों के लिए परमात्मा गारंटी करते हैं, वो माला माल बन जाते हैं, धनवान बन जाते हैं।
जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि जिनमें दुनिया वालों की आंख नहीं जाती, उन्होंने ही बाप से सौदा किया और परमात्मा नैनों के सितारे बन गए, नूरे रत्न बन गए। नाउम्मीद आत्माओं को विशेष आत्मा बना दिया। ऐसा नशा सदा रहता है। परमात्मा डायरेक्टरी के विशेष वीआईपी हम हैं, इसलिए ही गायन है भोलों का भगवान है चतुर सुजान, लेकिन पसंद भोले ही आते हैं। दुनिया की बाहरमुखी चतुराई बाप को पसंद नहीं।
क्योंकि परमात्मा के जो बच्चे बनते हैं वो बहुत सीधे भोले बिल्कुल कम पढ़े हुए और अधिकतर जिनके पास शास्त्रों का, वेदों का बहुत बड़ा ज्ञान है, परमात्मा कहता है उन्होंने तो पहचान भी नहीं पाया। वो तो समझते हैं बहुत जन्म लेने पड़ेंगे भगवान को मिलने के लिए। लेकिन जो सभा में बैठे हुए बच्चे जिन्होंने पहचाना है, लोगों की नज़रों में तो ना उम्मीद है, कैसे ये कैसे भगवान को पा सकते हैं। लेकिन परमात्मा अपने बच्चों को जब सभा में देखते हैं, कितनी गांव के भोले सच्चे भोली भोली बूढ़ी बूढ़ी माताएं और बहुत प्यार से पहचान करके कहती हैं merababa, निश्चय के आधार से कहती हैं और उसके आधार से वो पूरा ही अधिकार ले लेती, वर्षा प्राप्त कर लेती हैं। तो परमात्मा उनको जब सन्मुख देखते हैं तो उनको नशा चढ़ाते हैं, देखो आप कितने लोगों की नज़रों में ना उम्मीद हो, लेकिन परमात्मा ने आप बच्चों को कैसा चुना है, कैसे अपना बना लिया, तो ये बहुत बड़ा भाग्य है। तो संगम युग पर जब परमात्मा का कार्य चलता है, बहुत गुप्त रीति से जो बहुत पुराने भक्त हैं, इस समय कोई भक्ति की है या नहीं की है, लेकिन जिन्होंने द्वापर युग से भक्ति की वो इस समय साधारण रूप में हैं और वो आकर के परमात्मा के बच्चे बनते हैं, पहचानते हैं, उनको देख करके परमात्मा कहते हैं जिसमें किसी की भी आंख नहीं जाती, वो बच्चे जिन्होंने भगवान के साथ सौदा कर लिया।
परमात्मा कहते हैं कि उन्हों का कलयुग में राज्य है, जहां अभी अभी लखपति, अभी अभी कखपति हैं, लेकिन आप सभी सदा के लिए पद्मा पदम पति बन जाते हो। भय का राज्य नहीं, निर्भय है। आज की दुनिया में धन भी है और भय भी है। जितना धन उतना भय में ही खाते, भय में ही सोते, और आप बेफिक्र बादशाह बन जाते, निर्भय बन जाते हो। तो सब दुनिया की अवस्था और हमारी अवस्था में इस अंतर का मुख्य कारण थोड़ा स्पष्टता से बताएं।
परमात्मा के जो बच्चे बनते हैं उनके पास कोई दुनिया का धन उससे संपन्न वो नहीं है, वो तो उनके पास है ही नहीं, कम से कम है।
जी।
लेकिन वर्तमान समय कलयुग के अंदर कोई लखपति कोई करोड़पति कहलाता है, लेकिन फिर भी वो चैन की नींद नहीं सो पाता है, भयभीत रहता है, कहीं इनकम टैक्स वाले ना आ जाएं, कहीं चोर ना आ जाएं, कोई ऐसा डकैती न पड़ जाए, कुछ भी अंदर का भय बना रहता है।
जी।
बहुत पैसा, लेकिन अभी अभी देखो तो लखपति हैं, अभी अभी देखो तो एकदम कंगाल कखपति बन जाते हैं।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं आप बच्चे तो सदा के लिए बेगमपुर के बेफिक्र बादशाह, आपके पास अविनाशी संपत्ति है जिसको कोई चोर लूट नहीं सकते, आग जला नहीं सकती, वो अविनाशी खजाना आपका है, इसलिए आप पद्मा पदम पति हो, जिनके पास ज्ञान का खजाना है, शक्तियों का खजाना है और परमात्मा से डायरेक्ट प्राप्ति आप कर रहे हो, इसलिए आप बहुत भाग्यवान आत्माएं हो, जो कोई भय नहीं है, कोई चिंता नहीं है, बेफिक्र बादशाह हो और अंदर का नशा है कि जो पाना था वो हमने पा लिया।
जी।
परमात्मा से हमें सब शक्तियाँ, सब खजाने प्राप्त हो गए। तो उस नशे में रहो, क्योंकि वर्तमान समय कलयुग के अंदर पैसा कमा लेता है, पैसा होता है तो भी सुख की चैन नहीं आती, नींद नहीं आती। इसलिए परमात्मा कह रहे हैं वो भय के सिंहासन पर है और आप निर्भय स्थिति में।
जी, परमात्मा की कहते हैं कि जहाँ मेरापन होगा वहाँ भय ज़रूर होगा। Mera baba सिर्फ एक ही शिव बाबा है जो निर्भय बनाता है। उनके सिवाय कोई भी सोना हिरण भी अगर मेरा है तो भी भय है। तो चेक करो, मेरा मेरा का संस्कार ब्राह्मण जीवन में भी किसी भी सूक्ष्म रूप में रह तो नहीं गया है। भाई साहब, भय के सूक्ष्म रूप को थोड़ा स्पष्टता से बताएं।
परमात्मा कह रहे हैं जहाँ पर भी मेरापन है, मेरा परिवार, मेरी संपत्ति, मेरा घर, मेरी दुकान, जहाँ मेरापन हद का है, वो कभी भी मेरे का अगर कुछ भी हो गया, नुकसान हो गया, तो आपको चिंता हो जाएगी, उसका ही सदा ही फिक्र बना रहेगा, कुछ हो न जाए, कुछ हो न जाए। परमात्मा कहता है आप बच्चों ने तो जो कुछ मेरा था उसको आपने तेरा कर दिया, सब परमात्मा का है।
जी।
और आप इतना निश्चिंत हो गए जो एक ही मेरा रह गया वो merababa, और कोई मेरा है ही नहीं, तो आप दुखों से, भय से मुक्त हो गए, कोई चिंता ही नहीं है, क्योंकि अपना है ही नहीं तो नुकसान किसका होगा।
जी।
जिन्होंने किसी चीज़ पर अपना अधिकार रखा है, समझा ये मेरा है, तो मेरा ही इंसान को आज परेशान कर रहा है, दुखी कर रहा है। अगर कुछ भी नुकसान हो गया, कभी आग लग गई, कभी तूफान आ गया, कभी भूकंप आ गया और उसका नुकसान हो गया, तो व्यक्ति तो दुखी हो गया, परेशान होगा कि मैंने तो इतनी मेहनत से इसको कमाया, इतना जमा किया, इतना बड़ा बनाया और सब चला गया, तो वो परेशान हो रहा है।
बिल्कुल।
और आप बच्चे इतने बेफिक्र हो, कुछ भी कलयुग में होगा तो आपको कोई चिंता नहीं है, क्योंकि आप पहले से ही आपने मेरे को तेरे में परिवर्तन कर दिया। और मेरा कहा है तो केवल एक बाबा को कहा है, merababa, इसलिए कोई भी प्रकार का भय नहीं है, कोई फिक्रात नहीं है, आप बिल्कुल निश्चिंत स्थिति में रहते हो।
बिल्कुल भाई साहब, यदि निर्भय बनना है तो ज़रूर हमें अपना सारा संसार एक परमात्मा को ही बनाना है। परमात्मा आगे कहते हैं कि चेक करो रियल गोल्ड कहाँ तक बने हैं। सौदा तो किया लेकिन आया और खाया ऐसे तो नहीं। इतना जमा किया जो 21 पीढ़ी सदा संपन्न रहे, आपकी वंशावली भी मालामाल रहे। न सिर्फ 21 जन्म लेकिन द्वापर में भी भक्त आत्मा होने के कारण कोई कमी नहीं होगी। इतना धन द्वापर में भी रहता है जो दान पुण्य अच्छी तरह से कर सकते हो। तो सब इस चेकिंग को थोड़ा स्पष्टता से बताएं।
संगम युग पर जब हम परमात्मा से सौदा कर लेते हैं, जो कुछ हमारे पास है उसको अर्पित करके और बिल्कुल निश्चिंत हो जाते हैं, तो परमात्मा कहता है आपने संगम पर इतना बड़ा सौदा कर लिया जो परमात्मा रिटर्न देने के लिए 21 जन्म तो बंधायमान ही है, 21 जन्म की प्रारब्ध आपकी बन गई।
जी।
लेकिन द्वापर युग में भी आपके पास इतना धन होगा जो बड़े बड़े मंदिर बनाएंगे और दान पुण्य करेंगे।
जी।
संगम युग पर जिन्होंने परमात्मा से सौदा किया, अपना तन मन धन उनकी सेवा में समर्पित किया, उनके सहयोगी बने, उसके रिटर्न में उन्हें इतना प्राप्त हो जाता है जो आधा कल्प तो धन धान्य संपन्न भारत स्वर्ग कहलाता ही है, उसमें हमारे पास सब प्रकार की अखुट प्राप्तियां होती हैं। लेकिन द्वापर युग जब प्रारंभ होता है उस समय भक्ति काल के अंदर भी बहुत अधिक धन रहता है, जिसके कारण परमात्मा कह रहे हैं आप बच्चे दान पुण्य भी करते हो, बड़े बड़े मंदिर भी बनाते हो, उस समय भी आपके पास कोई भी कमी नहीं रहती।
जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि आजकल के ज़माने में वेस्ट को बेस्ट बनाते हैं, वेस्ट को ही बचाते हैं, तो आप सब भी बचत का खाता सदा स्मृति में रखो, बजट बनाओ। संकल्प शक्ति, वाणी की शक्ति, कर्म की शक्ति, समय की शक्ति कैसे और कहाँ कार्य में लगानी है, ऐसे ना हो यह सब शक्तियाँ व्यर्थ चली जाएं। संकल्प भी अगर साधारण है, व्यर्थ है, तो व्यर्थ और साधारण दोनों बचत नहीं हुई, लेकिन गवाया। सारे दिन में अपना चार्ट बनाओ। वैसा बचत के इस बजट को थोड़ा स्पष्टता से बताएं।
बजट बनाने का बहुत सुंदर तरीका परमात्मा हम बच्चों को सिखा रहे हैं कि दुनिया के अंदर भी जो चीज़ें व्यर्थ जा रही हैं, वेस्ट हैं, उनको वेस्ट बनाते हैं, उसको भी कहीं कहीं रिसर्कल करके उसको कार्य में लाते हैं।
जी।
तो परमात्मा कह रहे हैं आपके पास जो शक्तियां हैं, संकल्प की शक्ति है, बोल की शक्ति है, कर्म की शक्ति है, इन शक्तियों को चेक करो, कहीं पर भी कहीं व्यर्थ तो नहीं जा रहे हैं।
जी।
संकल्प हमारे चल रहे हैं, मान लो कोई काम के नहीं है, ऐसे ही सोच रहे हैं, ऐसे ही विचार कर रहे हैं, तो व्यर्थ संकल्प चल रहे हैं या साधारण संकल्प कर रहे हैं, तो वो भी व्यर्थ में जा रहा है।
जी।
उसको चेक करें कि हम जो मान लो एक घंटे में हमने पचास बोल बोले, उस पचास बोल में कितना समर्थ बोल थे, कितने दूसरों को फ़ायदा देने वाले थे और कितना साधारण या व्यर्थ थे।
जी। जी।
तो एक चेकिंग है, बहुत सूक्ष्म चेकिंग। जब हम अपने मन और बुद्धि को ध्यान पर एकाग्र होकर के रहते हैं तो पहले मन की शक्तियां जो जा रही हैं इधर उधर व्यर्थ, उन पर हमारा कंट्रोल आता है। सबसे पहले अपने संकल्प शक्ति पर हमारा कंट्रोल चाहिए। वो अगर हमारे बच रहे हैं और बहुत अच्छे पॉजिटिव संकल्पों में हम रमण करते हैं तो वो बहुत बड़ी शक्ति एक अंदर अंदर जमा होती है।
जी। हम्म, हम्म।
परमात्मा कहते हैं ये सूक्ष्म शक्तियां जो हैं मन की, बुद्धि की, उनको पहले चेक करो और फिर जो आप मन वचन कर्म में आ रहे हो प्रैक्टिकल में, वो कहाँ कहाँ पर व्यर्थ जा रहा है, उस व्यर्थ को बचाओ और उस समय परमात्मा की याद से और ज्ञान दान करके उसको बचा करके भविष्य के लिए जमा कर लो।
परमात्मा कहते हैं कि जितना कार्य में लगाएंगे उतना शक्ति बढ़ेगी।
जानते सभी हो कि संकल्प शक्ति है, लेकिन कार्य में लगाने का अभ्यास इसमें नंबरवार है। कोई फिर न तो कार्य में लगाते न पाप कर्म में गवाते, लेकिन साधारण दिनचर्या में न कमाया न गवाया, जमा तो नहीं हुआ ना। साधारण सेवा की दिनचर्या व साधारण प्रवृत्ति की दिनचर्या, इसको बजट का खाता जमा होना नहीं कहेंगे। बस अब इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि कई बार हमारी दिनचर्या जैसे रेगुलर की भांति रेगुलर जैसे हम खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं, कोई सेवा कर लेते हैं या पढ़ाई कर लेते हैं, लेकिन उसमें भी हम अगर ध्यान दें कि ये साधारण रीति से तुम्हारी दिनचर्या नहीं व्यतीत हो रही है, उसमें कुछ नवीनता हो, कुछ नया उमंग उत्साह हो, कुछ नए ढंग से हम योग अभ्यास करें, नए ढंग से परमात्मा के महावाक्यों का चिंतन करें, संकल्पों को बड़ा ऊंचा और ऐसा बनाएं श्रेष्ठ जिससे हम अन्य आत्माओं की सेवा कर सकें।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं अगर आप साधारण रीति से अपनी जीवन व्यतीत कर रहे हो तो जैसे दुनिया के अंदर लोग कमाते हैं, खाते हैं, खर्च कर लेते हैं, खाली के खाली रहते हैं, आप बच्चों को समझदार बन करके अपनी दिनचर्या को ऐसे सेट करना चाहिए जो हर कदम में पद्मों की कमाई जमा हो।
जी।
आप जहाँ पर जाएं, जहाँ पर मिले किसी से, तो उनको भी लगे कि इन आत्माओं के वाइब्रेशन से, इनकी शुभ भावनाओं से कितनी शक्ति प्राप्त हो गई। तो इस प्रकार कुछ नवीनता भरे संकल्प हों अंदर, कुछ नवीनता भरे बोल हों और ऐसे श्रेष्ठ कर्म हों जिनसे लोगों को कुछ सीखने को मिले, कुछ प्रेरणाएं प्राप्त हों। तो परमात्मा कहते हैं रोज की दिनचर्या जैसे साधारण रीति से चल रहे हैं ऐसी न हो, रोज नए ढंग नए ढंग से आप पुरुषार्थ करके आगे बढ़ो और दूसरों को आपसे प्रेरणा प्राप्त हो।
बिल्कुल। जी। परमात्मा कहते हैं कि सिर्फ यह नहीं चेक करो कि यथाशक्ति सेवा भी की, पढ़ाई भी की, किसको दुख नहीं दिया, कोई उल्टा कर्म नहीं किया, लेकिन दुख नहीं दिया तो सुख दिया। जितनी और जैसी शक्तिशाली सेवा करनी चाहिए उतनी की। जैसे परमात्मा सदा डायरेक्शन देते हैं कि मैंपन का, मेरेपन का त्याग ही सच्ची सेवा है, ऐसे सेवा की। ऐसा बजट बनाने के इस नए रूप को थोड़ा सा स्पष्टता से बताएं।
कई बार हम सेवाएं बहुत करते हैं और सेवाओं में अंदर भावनाएं कुछ अलग रहती हैं, तो वहाँ पर परमात्मा हमारा ध्यान खिंचवाते हैं।
जी।
कहीं भी कोई कार्य करते ये तो नहीं आता है मैंने किया, मैं कर रहा हूँ, ये मेरी सेवा है। जहाँ पर मैं और मेरापन आ गया वहाँ पर वो सेवाएं कितनी भी अच्छी हों उसमें माइनस हो जाएगा, क्योंकि कराने वाला करण करावनहार परमात्मा है जिसने हम बच्चों को निमित्त बनाया है।
जी। बिल्कुल।
अगर मैं और मेरापन आएगा तो उसका सूक्ष्म अभिमान दिखाई देगा हमारे बोल में, हमारे कर्म में, हमारी चलन में।
और वो हमारे खाते को माइनस कर देगा।
जी।
इसलिए परमात्मा हमारा ध्यान खिंचवाते हैं कि आप बच्चे किसी को दुख नहीं दे रहे हो, कोई पाप नहीं कर रहे हो, लेकिन समझदार वो है जो कितनी आत्माओं को हम सुख दे रहे हैं, कितना हम पुण्य कर्म कर रहे हैं, उस पर ध्यान दो, क्योंकि उससे आपका बजट बढ़ेगा और वो आपके काम में आएगा।
जी।
तो इस संगम समय पर एक बहुत सूक्ष्म चेकिंग है कि जरा भी सेवाएं की जाएं, उमंग उत्साह से की जाएं, लेकिन मैं और मेरापन ना आए और उसमें हर आत्मा को हमारी सेवाओं से सुख प्राप्त हो, पुण्य का खाता हमारा जमा हो, इस पर ध्यान देना है।
जी। बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि उल्टा बोल नहीं बोला, लेकिन ऐसा बोल बोला जो किसी ना उम्मीद को उम्मीदवार बना दिया, हिम्मतहीन को हिम्मतवान बनाया, खुशी के उमंग उत्साह में किसी को लाया, वह है जमा करना, बचत करना। ऐसे ही दो घंटा चार घंटा बीत गया, वह बचत नहीं हुई। सब शक्तियाँ बचत कर जमा करो, ऐसी बजट बनाओ।
बहुत अच्छी विधियां परमात्मा हमको सिखा रहे हैं अलग अलग रीति से कि बोल हम बोल रहे हैं, लेकिन उस बोल में हमने किसी को उमंग उत्साह दिलाया, ना उम्मीद को उम्मीदवार बनाया, या हमने ऐसे ही बोल बोले और ठीक साधारण रीति से बोल करके चले आए। तो संकल्प हम कर रहे हैं, लेकिन उन संकल्पों से वायुमंडल में शक्ति फैली, ये बहुत सूक्ष्म चेकिंग है।
जी।
और ये अगर हम बचत करके बजट बनाते हैं कि हमारे संकल्प बहुत समर्थ चले, शक्तिशाली चले, जो बोल निकले उससे अन्य आत्माएं उमंग उत्साह में आ गई, जो हमारे कर्म हुए उनसे अनेक आत्माओं ने कुछ गुण सीखा, कुछ और प्रेरणाएं प्राप्त की, तो जैसे वो बजट हमारा बचत का बनता गया।
जी। हम्म।
और ये जिसका बचत बन जाता है, जिसका ध्यान अपने हर संकल्प, बोल और कर्म पर रहता है कि ऐसे ही समय ये संगम युग का न बीत जाए, उसमें कुछ न कुछ ऐसा नया किया जाए, ऐसे उमंग उत्साह से किया जाए जो दूसरी आत्माओं को उमंग आ जाए, हमको देख करके उनको सीखने को मिले, कहीं पर भी व्यर्थ नहीं कर रहे हैं, कहीं समय को गंवा नहीं रहे हैं, ऐसे वैसे बातों में नहीं इनका समय जा रहा है, सुबह से रात तक कमाई का पूरा ध्यान है।
जी। हम्म।
तो ये बजट परमात्मा हम सबको सिखाते हैं कि आप अपनी दिनचर्या के अंदर साधारणता समाप्त करके कुछ अलौकिकता से बोल, कर्म और संकल्प करोगे तो आपका बजट अनेक जन्मों के लिए बचत के रूप में जमा हो जाए।
जी। और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि ईश्वरीय बजट ऐसा बनाओ जो विश्व की हर आत्मा कुछ न कुछ प्राप्त करके ही आपके गुणगान करे। सभी को कुछ न कुछ देना ही है, चाहे मुक्ति दो चाहे जीवन मुक्ति दो।
मनुष्य आत्माएं तो क्या प्रकृति को भी पावन बनाने की सेवा कर रहे हो। ईश्वरीय बजट अर्थात सर्वात्माएं प्रकृति सहित सुखी व शांत बन जावें। बस अब ईश्वरीय बजट से अनेक आत्माओं का और प्रकृति का भी हम कल्याण कैसे करें, इसको थोड़ा स्पष्टता से बताएं।
जब हमारे पास संकल्प शक्ति बचती है या हमारे बोल की शक्ति बच रही है, तो जो बची हुई शक्ति है वो विश्व कल्याण की सेवा में लगाना।
जी।
तो हम मनसा के द्वारा प्रकृति को दान दे रहे हैं, शांति की शक्ति दे रहे हैं। तो परमात्मा कह रहे हैं अगर आप बचत कर रहे हो अपने संकल्पों की, अपने बोल की, अपने कर्मों की या तन मन धन की शक्तियों की बचत कर रहे हो, तो ये बचत विश्व कल्याण के सेवा में लग रही है।
जी।
ये आपके शुभ भावनाओं से बहुत अच्छा वायुमंडल बन रहा है। एक शुभ संकल्प अनेक आत्माओं को मुक्ति और जीवन मुक्ति का दान दे रहा है।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं आप बच्चे केवल अपने लिए बचत नहीं कर रहे हो, आप पूरे विश्व की और प्रकृति के कल्याण के लिए, इसको पावन बनाने के लिए बचत कर रहे हो। अगर बचत है तो आप सेवा कर सकते हो। आप कुछ भी बोलेंगे तो उनको लगेगा कि हमारे कल्याण के लिए बोल बोल रहे हैं, क्योंकि इन्होंने व्यर्थ नहीं किया। परमात्मा हम बच्चों को बहुत सुंदर ये ट्रेनिंग दे रहे हैं कि अपने संकल्पों को, अपने बोल को, अपने कर्मों को बचा करके विश्व कल्याण की सेवा में लगाओ।
जी। बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि कैसे हम अपनी आंतरिक शक्तियों की बचत का बजट बनाकर विश्व कल्याण का कार्य कर सकते हैं। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि सदा नशा रहे कि परमात्मा डायरेक्टरी के विशेष वीआईपी हम हैं। परमात्मा ने कहा कि जहां मेरापन होगा वहां भय अवश्य होगा, अतः निर्भय बनने के लिए सदा स्मृति रहे कि मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा न कोई। परमात्मा ने कहा कि ईश्वरीय बजट हमें ऐसा बनाना है जो विश्व की प्रत्येक आत्मा को कुछ न कुछ मुक्ति या जीवन मुक्ति अवश्य प्राप्त हो, प्रकृति सहित सभी सुखी व शांत बन जाएं। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, बचत का बजट बनाओ। संकल्प, वाणी, कर्म और समय की शक्ति को कैसे और कहाँ कार्य में लगानी है। संकल्प भी अगर व्यर्थ और साधारण है तो दोनों बचत नहीं हुई। साधारण सेवा और प्रवृत्ति की दिनचर्या को बजट का खाता जमा होना नहीं कहेंगे।
दुख नहीं दिया तो सुख दिया। ईश्वरीय बजट अर्थात सभी को कुछ न कुछ देना ही है, चाहे मुक्ति दो चाहे जीवन मुक्ति दो। जितना स्वयं को शक्तिशाली बनाएंगे उतना सेवा भी शक्तिशाली होगी। चेक करो इतना भाग्य जमा किया जो 21 पीढ़ी सदा संपन्न रहे।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।